किया आपके घर में भी जब चावल बचते हैं तो वो वेस्ट होते हैं, तो अब आप उन्हें फेके नहीं, क्योंकि आज हम मनाने वाले हैं बचे हुए चावलों से बहुत ही मज़ेदार नोसा, जो की बहुत ही ज़्यादा क्रिसपी और मज़ेदार बनने वाला है, और साथ ह साथ इस डोसे के साथ बनाएंगे एक यूनीक सी चटनी जो इस डोसे का टेस्ट बढ़ा देगी। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं इसे तो इस डोसे को बनाने के लिए यहां पे मेरे पास है रात के बचे हुए चावल। इसे हम डाल देंगे मिकसर जार में साथ ही साथ ड पेस्ट बना लेंगे तो अगर आपको पानी की ज़रत लगे तो आप पानी भी इसमें आड़ करके इसका पेस्ट देयार कर सकते हैं बस पानी का ध्यान रखेगा बहुत जादा नहीं आड़ करना है तो बस इसका एक बढ़िया सा स्मूथ सा पेस्ट मैंने बना लिया है अब एक बोल में कर लेंगे ट्रांसफर यहां पर मैंने बोल में इसे ट्रांसफर कर लिया है तो बिलकुल नॉर्मल डोसे जैसी कंसिस्टेंसी की है अब यह बिलकुल पर्फेक्ट है तो इसे हम 10-15 मिट तक रेस्ट करने देते हैं तब तक बनाएंगे चट्नी तो चट्नी के प्रश्राइल ही आड़ किया है और डाल देंगे एक टीज्पून सा बुद जीरा जीरा के चटकने के बाद इसमें दाल देंगे बड़े टुकडों में कटे हुए प्याज दो टेबल स्पून मैं दाल दिया उड़त की दाल दो टेबल स्पून चनी की दाल इसे हम बिल्कुल फ्लेम पे भून लेंगे आप थोड़ा सा इसे भूनने के बाद हम इस पर डाल देंगे लैसन की कलिया तो मैं यहां पर डाल रही हूं करीपास से 6 लैसन की कलिया एक इंच अद्रक का टुकड़ा और आधा कप करी लीव्स मैंने डाल दिया है दो मिर्च को इस तरह से तोड़ और इसे भी हम थोड़ा सा एक से दो मिनट तक रोस्ट कर लेंगे तो जादा रोस्ट नहीं करना है आपको बस एक से दो मिनट ही से रोस्ट करें यहां पर मैं डाल दूंगी टमाटर तो एक बड़े साइस का टमाटर मैं डाल दिया है साती सा डाल दिया है नमक एक से दो मिन यहां पर इसे ठंडा में घाऴ करेंगे तो यहां पर फीमम करेंगे की दाल देंगे यहां पर और पर तड़्का लगाना है तो एक सरसू का तЕल एमयבर तो आप जो साथ भी ऑयल घाते हों भी आप आट कर सकते हैं इसी कसासाँ औल देंगे 1.5 टीस्पून mustard seed mustard seed के चटकने के बादस में दाल देंगे हींग और ठोड़े करी लेव्स साथ ही साथ दाल देंगे 1 साबुत लालमिर्ची तो बस हमारे चटनी के लिए तड़का रेडी है अब इस तड़के को डाल देंगे चटनी के उपर तो बहुत ही ज़ादा टेस्टी और मज़ेदार सी हमारे डोसे के साथ सर्फ की जाने वाली चटनी बनके तयार है इसे आप डोसा इडली किसी के साथ भी इंजॉय करें बहुत ही जादा मज़ी की लगती है अब डोसा बनाने के लिए मैंने तवे को अच्छे से गरम कर लिया है इसके उपर डाल देंगे थोड़ा सा ओयल करीब आदा टीस्पून के आसपास और इसे कर लेंगे तवे के उपर स्प्रेड अब यहाँ पे तवा गरम है तो इसके उपर हम डाल देंगे थोड़े से पानी के छीटे और इसे टावल से अच्छे से पोश ले अब यहाँ पे बैटर ने रेस्ट कर लिया है तो चरिए अब इससे बना लेते हैं डोसा तो तवे के उपर इस तरह से इस खोल को हम डाल देंगे बिल्कुल सेंटर में और इसे बिल्कुल जैसे नॉर्मल डोसा बनाते हैं वैसे ही गुमाते हुए स्प्रेट कर लेंगे तो तवे के उपर इस तरह से स्प्रेट कर लेना है तो तवे के उपर डोसा बेटर मैंने स्प्रैड कर लिया है और थोड़े टाइम के बाद ही इसमें ऊपर से थोड़ा तूड़ा ड्राई लगने लगता है जैसे इसमें ब्राउन चित्या आए वैसे ही हम इसमें ऊपर से डाल देंगे थोड़ा सा देशी घी तो यहां पे उपर से मैंने थोड़ा सा देशी घी डाल दिया है आप ओयल का भी इस्तवाल कर सकते हैं और डोसे के उपर डाल देंगे थोड़ा सा पावभाजी मसाला और थोड़ा सा ही लाल मिर्च का पाउडर और इन दोनों को ही हमें डोसे के उपर स्प्रेड कर लेना है तो पहले मैंने पावभाजी मसाला को स्प्रेड कर लिया और थोड़ी सी लाल मिर्च अब डालके इसे भी स्प्रेड कर ले रही हूँ तो इससे बहुत ही बढ़िया सा टेस्ट आता है हमारे डोसे में तो बस हमारा डोसा बन के तयार है चलिए मैं आपको दिखाती हूँ थोड़ा से से पलटके इसने अपने आप ही तवे को छोड़ दिया है और ये देखे कितना मज़ेदार बना है तो फ्रेंड्स जितना ये देखने में अच्छा लग रहा है खाने में उसे कहीं जादा टेस् तो यहाँ पर पहले वाले तरीके से ही दूसरा वाला भी डोसा बना लेंगे तो फ्रेंड्स बस इसी तरह से सारे डोसे हम बना के तयार करते जाएंगे तो फ्रेंड्स अब अगर चावल घर में बच जाते हैं तो टेंशन लेने वाली कोई बात नहीं उसे आप बिलकुल भ साथ इसाथ चैनल में पहली बार आए हो तो उसे सब्स्राइब कर लें और नोटिफिकेशन बेल को भी ज़रूर लिक करें मिलती हूँ आपसे नेक्स वीडियो में चलें टेक केर एंड बाबाई